अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोग के साथ शेयर करूंगी OPEN CHEESE GARLIC BREAD बनाने की रेसिपी। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आएगी। इफ़ आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक बाउल लिया है। इसमें मैंने एक चौथाई कप हल्का गर्म पानी लिया है। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी एक चम्मच चीनी। चीनी ऐड करने के बाद आप इसे थोड़ा सा मिक्स करें। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी active dry yeast. ये भी मैं एक चम्मच ऐड करूँगी। Active dry yeast ऐड करने के बाद आपको इसे थोड़ा सा मिक्स करना है और इसे ढक करके रख देना है 10 से 15 मिनट के लिए, ताकि जो ये ईस्ट है वो अच्छे से एक्टिवेट हो जाए। आप इसे लाजमी 10 से 15 मिनट तक रखें ताकि अच्छे से एक्टिवेट हो जाए। यहाँ पर मैंने एक बड़े बाउल में मैदा लिया है। मैदा मैंने यहाँ पे लिया है 300 ग्राम। अब हम इस मैदे में ऐड कर देंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर लें। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच चीनी। अब हम इसमें ऐड कर देंगे melted butter. यहाँ पे मैंने 2 चम्मच melted butter लिया है। आप butter को मेल्ट करके ही इसमें डालें। इसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूंगी एक अंडा। अंडे को मैंने फोड़ के इस तरह से डाल लिया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे जो हमने ईस्ट को एक्टिवेट किया था। ये देखिए ईस्ट अच्छे से एक्टिवेट हो चुकी है। इसमें बबल्स आने लगे हैं। ये साइन है कि आपका ईस्ट एक्टिवेट हो चुका है। अब आप इसमें एक्टिवेटेड यीस्ट ऐड कर दें और इसे अच्छे से गूंद लें। अगर आपको लगे कि इसमें और लिक्विड चाहिए तो आपको इसमें दूध ऐड करना है। मैंने यहाँ पे हल्का गर्म दूध लिया है। आपको ज़्यादा गर्म दूध नहीं लेना है, हल्का गर्म दूध से आपको इसका एक डो तैयार कर लेना है। आप ज़्यादा दूध एक साथ ना डालें, हल्का हल्का करके थोड़ा थोड़ा दूध डालें। उसके बाद इसे अच्छे तरीके से गूंद लें। आपको डो बिल्कुल सॉफ्ट गूंदना है। ये डो बिल्कुल भी टाइट नहीं रहेगा, बिल्कुल सॉफ्ट आपको गूंद लेना है। थोड़े थोड़े देर में आप मिल्क ऐड करें और इसे अच्छी तरीके से सॉफ्ट गूंद लें। डो गूंदने के बाद कुछ इस तरह का दिखिएगा। अब हम इसे ढक देंगे और इसे डबल होने के लिए रख देंगे। आपको इसे 3 घंटे के लिए रख देना है किसी डार्क प्लेस में ताकि अच्छे से डबल हो जाए। 3 घंटे हो चुके हैं और जो ये हमारा डो है वो अच्छे तरीके से डबल हो चुका है। ये देखिए, अब मैं इसमें से इसका एक्सेस एयर बाहर निकाल लूँगी और इसे एक बार और अच्छी तरीके से गूंद लूँगी। आपको इसे अच्छी तरीके से फिर से एक बार गूंद लेनी है। मैंने इस डो को 2 से 3 मिनट तक अच्छी तरीके से गूंद लिया है। आपको बिल्कुल भी सूखा मैदा यूज़ नहीं करना है। इसी तरह से आप इसे गूंद लें। उसके बाद अब हम इसे एक अलग बर्तन में रख देंगे हाफ एन आवर के लिए रेस्ट होने के लिए। आप इसे ढक करके रख दें किसी भी कॉटन के क्लोथ से। अब हम एक अलग बर्तन में butter लेंगे। यहाँ पे मैंने 2 टेबलस्पून butter लिया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे आधा चम्मच क्रश्ड किया हुआ लहसुन, आधा चम्मच chilli flakes और एक चौथाई चम्मच mix herb. इन सब चीज़ों को आपको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है।
और फिर आपको इसे साइड में रख देनी है। ये देखिए मैंने इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। अब मैं एक बेकिंग डिश लूँगी। इसे मैंने ऑयल से अच्छी तरीके से ग्रीस कर लिया था। अब जो हमारा डो था उसे हमें हाथों की मदद से स्प्रेड करके इसके अच्छे तरीके से एक रोटी के शेप में बना लेनी है। ये थोड़ा बड़े बनेंगे, ये देखिए इस तरीके से। उसके बाद आपके इसके कॉर्नर्स पे जैसे मैं शो कर रही हूँ इस तरह से निशान बना ले। अब इसे ज़्यादा मोटा ना बनाए, गार्लिक के ब्रेड जो होते हैं वो थोड़े पतले ही बनते हैं। इस तरीके से आप इसे रेडी कर ले। उसके बाद मैं यहाँ पे एक स्पून के पीछे वाले पार्ट से इस तरह से शेप बना रही हूँ। अगर आप चाहे तो बनाएं, वरना नहीं भी बनाएंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसे बनाने से अच्छे से हम butter लगा सकते हैं और इसमें एक अच्छा सा निशान भी आता है जो देखने में सुंदर लगता है। आप चाहे तो इस रेसिपी को कढ़ाई में भी बना सकते हैं। मैं इस रेसिपी को ओवन में बना रही हूँ। अगर आपको कढ़ाई में बनानी है तो आप इसे किसी स्टील के प्लेट पे इस तरह से डो को स्टील के प्लेट पे स्प्रेड कर ले। उसके बाद आप किसी भी कढ़ाई में नमक को बिछा ले और उसके ऊपर एक स्टैंड रख ले। उसके बाद आपको इसे 10 मिनट तक गर्म कर लेनी है। जब वो अच्छे से प्री हीट हो जाएगा तब आप इस अपने स्टील के प्लेट को उस कढ़ाई में डाल दें और उसे बेक कर दे 40 मिनट्स के लिए स्लो फ्लेम पे। इस तरह से आप कढ़ाई पे भी इस रेसिपी को बना सकती हैं। ये देखिए मैंने इस निशान बना लिए हैं। अब मैं इसके ऊपर जो हमने गार्लिक और butter का मिक्सचर बनाया था वो इसे अच्छी तरीके से स्प्रेड कर देंगे। आपको इसे बिल्कुल अच्छी तरीके से स्प्रेड करना है क्योंकि हम यहाँ पे garlic bread बना रहे हैं, तो इसीलिए आपको बिल्कुल अच्छे से butter को सारे तरफ से ग्रीस कर लेनी है। आप इसके कॉर्नर्स को बिल्कुल ना भूलें, सारे साइड से आपको इसे अच्छी तरीके से ग्रीस कर लेनी है। अगर आपको फिर भी समझ में ना आए कि आपको किस तरह से कढ़ाई में इसे बेक करना है तो मैं आपको रेसिपी के एंड में एक रेसिपी टैग कर दूंगी जिसमें मैंने पिज़्ज़ा बनाई है, वो भी कढ़ाई में। आप उसी प्रोसेस से इसे बना सकते हैं। अब मैं इसके ऊपर mozzarella cheese ग्रेट कर रही हूँ। आप जितना चाहें उतना mozzarella cheese ग्रेट कर सकते हैं, ये आपके ऊपर है। अगर आपको ज़्यादा चीज़ी पसंद है तो आप इसमें ज़्यादा चीज़ ग्रेट करें और अगर आपको ज़्यादा चीज़ पसंद नहीं है तो आप कम चीज़ ग्रेट करें। अब हम इसे बेक करेंगे। बेक करने के लिए मैंने यहाँ पे अवन को 160 डिग्री सेल्सियस पे प्री हीट कर लिया है। उसके बाद अब हम इस बेकिंग डिश को अवन में डाल देंगे और इसे 30 मिनट्स के लिए बेक करेंगे। आपको कन्वेक्शन मोड पे इसे 160 डिग्री पे 30 मिनट्स के लिए बेक करना है। 30 मिनट्स में ये बिल्कुल अच्छी तरीके से बेक हो जाएंगी।
और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगी। मैंने यहाँ पे इसे बेक कर लिया है। ये देखिए, बेक करने के बाद ये कुछ इस तरह का दिखेगा। ये बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। इस तरीके से आप अपनी OPEN CHEESE GARLIC BREAD आसानी से घर पे बना सकती हैं। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अब मैं इसे पीसेस में कट कर रही हूँ। आप किसी भी नाइफ़ या फिर पिज़्ज़ा कटर की मदद से इसे पीसेस में कट कर लें। आप इसे किसी भी शेप में कट कर सकती हैं, चाहे तो आप इसे किसी स्टिक्स की शेप में कट करें या फिर किसी स्क्वायर के शेप में भी कट कर सकती है। ये बिल्कुल आप पे डिपेंड है। मैं इसे यहाँ पे स्टिक्स के शेप में कट कर रही हूँ। इस तरीके से मैं सारे OPEN CHEESE GARLIC BREAD को कट कर लूँगी। आप इस रेसिपी को कढ़ाई में भी बना सकती है, बहुत ही इजीली बन जाती है और बहुत ही अच्छे से कुक भी हो जाती है, बिल्कुल भी कच्ची नहीं रहती है। ये देखिए, ये जो मैं एक पीस निकाल के आपको दिखा रही हूँ, बिल्कुल अच्छी तरीके से नीचे से कुक हो चुकी है और बहुत ही ज़्यादा चीज़ी भी है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी है। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। इफ़ आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ मेरी इस रेसिपी को शेयर करें और सब्सक्राइब करें। इसे आप टोमेटो केचप के साथ एंजॉय करें। Thanks for watching. खुदा हाफिज़।